अब आया मुझे तो सांस कितना धूँआ और शोर था सड़क पर और इधर वाह कितना मजा रहा है प्रकृति के बीच अरे वाह देखो तो मेरा लगाया इमली का पेड इतना बड़ा हो गया आप सभी के खिल खिलाते हुए चेहरे बता रहे हैं कि आप सभी बहुत मज़िबे हैं बहुत अच्छे आप जानते हैं मुझे पेड लगाना उनका ध्यान रखना और सभी से यह कहना बहुत अच्छा लगता है क्या कहना यहाँ पेड लगाओ, पेड लगाओ, सारे मिलकर पेड लगाओ, धर्ती पर हर्याली लाओ, प्रदुशन को तुम दूर भगाओ पेड हमेदे, फल और फूल, इन्हें कातने की मत करो भूल, पेड लगाओ, सारे मिलकर पेड लगाओ, धर्ती पर हर्याली लाओ, प्रदुशन को तुम दूर भगाओ पेड लगाओ, पेड लगाओ, सारे मिलकर पेड लगाओ बहुत सच्चा और प्यारा गीत है यह, अरे देखो मुझे क्या मिला, पंक, किसका पंक है यह, सुनिये, सुनिये, पेड पर बैढ़ी चीडियों की चेचाहत, बिलकुल पेड सिर्फ मनुष्य के ही काम नहीं आते, पक्षियों के भी काम आते हैं, पक्षियों का तो घर है पेड, जिस तरहां पेड पौंधे अलग लग तरहां के होते हैं, उसी तरहां? जी हाँ, पक्षि भी तरह तरहां के होते हैं, चलिए जानते हैं आपकी पर्यावण अध्यन की किताब के पाथ, पंक फेलाए उड़ते जाए से, जरह सब ही इदर देखिए, पेड पर दू तो ते व्याटे हैं, चटक खरी रंग के, और लाल चोंच वाले, अच्छा बचों बताओ, आपने अपने आसपास कौन से पक्षि देखे हैं, बताए बताए बताए, अच्छा गोरया, चील, कबूतर, कवा, गिद, और बताए, बतक अरे वाँ, अरे वाँ, देखो गोरया अपने घूशले में बैठी है, और वहाँ देखो, उलू, उस तर पुडवा अपनी चोन से पेड में छेद कर रहा है, कितने सुन्दर पंक है इसके, और लगता है यह पंक कट फोडवे का ही है, जी हाँ, पक्षियों के पंक अलग-लग रंगों के होते हैं, उनके पंक उन्हें सुन्दर तो बनाते ही हैं, साथ में उन्हें गर्माहत भी दे आप जानते हैं, पक्षियों के पंक जड़ जाते हैं, और उनकी जगा नए पंक आते हैं, अगर आपको भी कोई पक्षी का पंक गिरा हुआ मिले तो उसे उठाएगा और अपनी कापी में चिपका दिजेगा, बिलकुल और जानने की भी कोशिच कीजेगा किस पक्षी का है और उस पंक पर कुछ पंक्तियां भी लिखिएगा अपनी कापी में, ठीक है, और एक बहुत जरूरी बात मैं आपको बताती हूँ, पक्षियों के पंक उन्हें उड़ने में भी मदद करते हैं, पंक और उनकी मास पेशियां उन्हें उड़ने में मदद करती हैं, और साथ म उनकी जो पूंच होती है न, वो बीच हवा में पंची घुमा कर अपनी दिशा बदलते हैं, जिस तरह से पक्षियों के पंक तरा तरा के होते हैं, उसी तरह से पक्षियों की उड़ान भी तरा तरा की होती हैं, जैसे चील उची उड़ान भरती है, मोर्ग कम उड़ान भरत और एमू, शतरमुर्ख, पेंग्विन, जी हाँ, ये पक्षी उड़ नहीं पाते, बहुत भारी होने के कारण उड़ नहीं पाते पक्षियों के चोंच के अकार उनके खान पान के अनुसार होते हैं, जराइधर देखिए, गोरया इसके चोंच छोटी और नुकिली होती है, ताकि गोरया अनार चुक सके और अब इदर देखिए, बाज और चील और इनकी चोंच देखिए, जी हाँ, मुरी होई है यह दोनों मासाहारी पक्षी हैं और इनकी चोंचनुखीली होने के कारण इन्हें शिकार को खाने में मदद मिलती है और अब इधर देखिए बगुला बगुले की चोंच लंबी होती है जो उसे पानी में से मशली पकड़ने में मदद करती है बच्चों हर पक्षी की आवाज भी अलग-लग होती है देखिए तो टिटरी टीटी करती है और कवुआ क्या करता है बताईए जी हाँ कौं कौं करता है और कवुदर गुटरगू शाबाश और ऐसा पक्षी बताओ जो इनसानों की तरह बोल लेता है बताओ तो बिलकुल सही तोता तभी तो कुछ लोग तोती को घर पर पिंजडे में बंद करके रखते हैं क्या घर पर पिंजडे में तोती को बंद करके रखना सही है सोचिएगा जरूर बच्चों क्या आप जानते हैं मैना जटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है और उलू अपनी गर्दन पीछे तक घुमा सकता है यानी पक्षियों के गर्दन घुमाने के तरीके भी अलग-अलग होते हैं अब है बारी बूझो तो जाने यानी पहेलिया पूझने की तो बताओ तो सिर्पर मेरे डैश है सुन्दर पंखो पर नाज है सुन्दर नाज दिखाता हूँ राष्ट्रिय पक्षी कहलाता हूँ बताए, बताए, बिल्कुल ठीक, सिर्पर मेरे ताज है, सुन्दर पंको पर नाज है, सुन्दर नाज दिखाता हूँ, राष्ट्रि पक्षी कहलाता हूँ, मोर, बिल्कुल ठीक आगे बढ़ते हैं, आकाश से सीधे आती हूँ, जपर चुहा ले जाती हूँ, पूँच है मेरी खाचे वाली, डैश हूँ में बड़ी निराली, बताए, बिल्कुल ठीक, चील आकाश से सीधे आती हूँ, जपट चुहा ले जाती हूँ, पूंच है मेरी खांचे वाली, चील हूँ, मैं बड़ी निराली आगे देखिए हरे हरे हैं मेरे पंक, लाल है मेरी डैश का रंग, हरे मिश मैं खाता हूँ, डैश मैं कहलाता हूँ बताए अब आगे सुनिये काले काले डैश है मेरे डैश रंग, कां कां मैं शोर मचाता बताए बताए पंक, काला, कववा, शाबाश काले काले पंक है मेरे बिल्कुल सही, काला मेरा रंग कां कां मैं शोर मचाता, कववा मैं कहलाता हूँ, शाबाश आगे देखिए कुहु कुहु आवास लगाती, मधर मधुर मैं गीत, सुनाती सब के मन को हूँ मैं भाती, देखो डैश मैं कहलाती बिल्कुल कोयल शाबाश कुहु कुहु आवास लगाती, मधर मधुर मैं गीत, सुनाती सब के मन को हूँ मैं भाती, देखो कोयल मैं कहलाती आगे मरे जानवर खाकर मैं जगा साफ कर देता हूँ उंचे डश में उड़ता हूँ गिद मैं कहलाता हूँ क्या आएगा बिल्कुल आसमान मरे जानवर खाकर मैं जगा साफ कर देता हूँ उंचे आसमान में उड़ता हूँ गिद मैं कहलाता हूँ जी हाँ बच्चो, गित की जो उडान होती है, आसमान में बिल्कुल सही उची होती है आगे देखिए रंग सलेटी पंझे डाश, गुटरगूं की भर कर्चाभी दिन भर शोर मचाता हूँ डाश मैं कहलाता हूँ जी हाँ, गुलाबी कबुतर रंग सलेटी पंजे गुलाबी गुटरगूं की भर कर्चाबी दिन भर शोर मचाता हूँ कबूतर मैं कहलाता हूँ चोच है मेरी बड़ी निराली सुई हो जैसे सिलने वाली पत्ते सिलकर घर बनाओ टैस शिडिया मैं कहलाओ दर्जन शाबाज चोच है मेरी बड़ी निराली सुई हो जैसे सिलने वाली पत्ते सिलकर घर बनाओ दर्जिन शिडिया मैं कहलाओ पेड के डाश में छेद बनाओ उसमें चिपे कीडे खाओ टुक टुक करता जाता हूँ कट फोडवा कहलाता हूँ अब देखो पक्षियों की चोंच और बताओ किन पक्षियों की है ये चोंच बताओ जी हाँ तोथा शाबाज और आगे देखिए बिल्कुल ठीक मोर और ये देखिए जी हाँ कवा शाबाज और अब यहाँ देखिए बिल्कुल ठीक चील और इस तरफ जी हाँ बगुला अरे वाँ बहुत अच्छे तो अगर आपके आज पास कोई पक्षि दिखाई दे तो उसकी चोंच ध्यान से देखिएगा और अपनी कापी में उसका चित्र भी बनाएगा आप सभी पक्षियों की चोंच देख कर पहचान सकते हैं कि कौन सा पक्षी है यह बच्चो अब पहचानिये पक्षियों के भोजन तोता बताएए क्या खाता है बिल्कुल ठीक अमरूद मिर्च कट फोडवा बिल्कुल सही कीडे कबूतर जी हाँ बीज चील मरे चानवर अच्छा तो अब आप सोचिये गिद क्या खाती होगी सोचियेगा तो बच्चो मज़ा आया आपको पक्षियों के बारे में जानकर और अब बारी है आपको ग्रह कारे देने की तो आपका कारे है पक्षियों के लिए अपने घर की चत पर या फिर किसे भी उची जगा पर अपने बड़ों की सहायता से उनके लिए पानी रखना और पक्षियों के घर बनाने के लिए पेड़ों को बचाना और लगाना ताकि प्यारे पक्षि खुशे खुशे हमेशा पंग फैलाएं उरते जाएं हमेशा स्वस्थ रहिए खुश रहिए नमसकार हमेशा स्वस्थ रहिए